नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA. दोस्तों, जब सिद्धार्थ शुक्ला इस दुनिया को महज 40 साल की उम्र में छोड़ करके गए तो हम सभी जानते हैं कि किस तरह से शहनाज़ गिल पूरी तरह से टूट चुकी थी और ऐसा लग रहा था कि शहनाज़ गिल का अब कोई सहारा नहीं बचा है। इसी बीच दोस्तों, मैं आप सभी के लिए एक ऐसी खबर लेकर आया हूं जो कि सीधे ना सिर्फ शहनाज़ गिल से जुड़ी हुई है, बल्कि शहनाज़ गिल ने ठान लिया है कि आगे वो किस तरह से अब एक बहुत ही बड़ा और हैरान कर देने वाला फैसला ले रही हैं। इसलिए आपको हमारी इस वीडियो को ध्यान से देखना चाहिए। दोस्तों, जिस वक्त शहनाज़ गिल को ये पता चला कि सिद्धार्थ शुक्ला इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए हैं तो वो पूरी तरह से टूट गई थी। इनकी कई सारी वीडियोस इंटरनेट पर वायरल हैं जिसमें ये साफ रोती हुई नजर आई हैं। कई बार देखने को मिला कि शहनाज़ गिल बेहोश तक हो गई थी, जिससे ये पता चलता है कि शहनाज़ गिल सिद्धार्थ शुक्ला को कितना चाहती थी। मैं आपको बता दूं कि इन दोनों लोगों की इस साल के अंत तक शादी भी होने वाली थी, लेकिन शहनाज़ गिल का ये सपना पूरी तरह से टूट गया और सिद्धार्थ शुक्ला हम सभी को छोड़कर बीच में ही चले गए। अब जब सिद्धार्थ शुक्ला हम सभी को छोड़कर जा चुके हैं तो इसी बीच शहनाज़ गिल ने एक बेहद ही चौंका देने वाला फैसला ले लिया है। क्या है वो फैसला, मैं आप सभी को बताऊंगा, इसलिए बेहद ही ध्यान से आप हमारी वीडियो को देखिएगा। दोस्तों, शहनाज़ गिल ने अभी हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा है कि अब वो बॉलीवुड से और इस बॉलीवुड की इंडस्ट्री से और साथ ही टीवी सीरियल की इंडस्ट्री से पूरी तरह से छुट्टी लेने वाली हैं और मुंह फेर लेंगी इस बॉलीवुड इंडस्ट्री से। हालांकि इनके इस बयान के पीछे क्या राज रहा ये तो अभी तक साफ नहीं हो पाया, लेकिन तरह-तरह की बातें अब सामने आ रही हैं। जिस तरह से अभी हाल ही में शहनाज़ गिल ने साफ-साफ ये कहा है कि अब वो बॉलीवुड वालों में फिर किसी को देखना भी नहीं चाहती हैं, तो इससे दोस्तों एक मतलब ये निकाला जा रहा है कि जिस तरह से सुशांत सिंह राजपूत को ख़त्म किया गया था, ठीक वैसे ही हाल फिलहाल में सिद्धार्थ शुक्ला के साथ भी नेपोटिज्म किया गया होगा। नेपोटिज्म करके ही सिद्धार्थ को खत्म किया गया है। इसी वजह से शहनाज़ गिल को बॉलीवुड वालों पर जहां शक है तो उनका गुस्सा भी बॉलीवुड वालों पर फूटा है। इसी वजह से वो बॉलीवुड वालों में किसी को भी देखना नहीं चाहती हैं। इसके अलावा और भी कई तरह की बातें हो रही हैं कि बॉलीवुड वालों ने ही शायद ख़त्म किया होगा या फिर सिद्धार्थ के साथ कुछ बुरा व्यवहार किया होगा, जो कि शहनाज़ गिल बहुत अच्छे से जानती हैं। शायद इसी वजह से शहनाज़ गिल का ये कहना है कि अब वो फिर कभी बॉलीवुड वालों के साथ काम नहीं करें। हालांकि मैं आपको बता दूं कि अभी तक शहनाज़ गिल ने ऑफिशियली कुछ भी बात सामने आकर नहीं कहा है। उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि वो बॉलीवुड में अब कभी भी काम नहीं करेंगी। इससे दोस्तों जहां शहनाज़ गिल का करियर तो पूरी तरह से डूबेगा ही, इसके अलावा शहनाज़ गिल को अब बॉलीवुड से इतनी नफरत हो चुकी है कि वो बॉलीवुड वालों के खिलाफ भी बोल सकती हैं। और आने वाले दिनों में आप सभी को अगर शहनाज़ गिल अचानक से ही बॉलीवुड वालों के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए नजर आए तो आप सभी हैरान मत होइएगा, क्योंकि शहनाज़ गिल ने साफ-साफ अनाउंसमेंट कर दिया है कि अब वो टीवी सीरियल और बॉलीवुड वालों को अलविदा कहने वाली हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, खबर ये भी थी कि जो सिद्धार्थ शुक्ला की माता जी हैं वो शहनाज़ गिल के साथ लगातार संपर्क में हैं और वो बात कर रही हैं, उनको समझाने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन बावजूद इसके शहनाज़ गिल का इस तरह से अचानक से इतना बड़ा फैसला ले लेना निश्चित तौर पर हर किसी को हैरान करता है। देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि क्या शहनाज़ गिल अपने इस फैसले पर अडिग रहेंगी या फिर किसी की बातें मानकर सुनकर शायद वो अपने फैसले को बदल देती हैं। दोस्तों आपको जो कुछ भी लगता है कमेंट करके जरूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।